हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू रैंग पाथ बदेए आप से भी अच्छे होगे मस्त होगे और अपने घरवालों का ध्यान रख रहे होगे लेकिन इस तेमें जो आज का महाल चल रहा हूँ उसमें तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे नहीं होगे क्योंकि आज जो ह रही है जो आज हम लोग के साथ हुआ है वो शायद अभी तक लाइफ में कभी नहीं हुआ होगा। आज जो हम बताने वाले आपको है वो आप लोग जान करके आपका दिल दहक उठेगा कि ऐसा हो रहा है। क्या होने वाला है हमारे भविश में क्या हम लोग सुरच्छी तरह पाएंगे क्या हमारी मिनहत बेकार जा रही है या फिर नहीं जा रही है इसकी डिसाइड आप करेंगे यह आपकी लड़ाई है यह हमारी लड़ाई है हम दोनों की लड़ाई है हम दोनों इस लड़ाई को ल करना है आज तक से क्याना जब से हमारा सेना भरती प्रक्रिया चल रही थे अभी तक से ऐसा कोई नियम लागू नहीं हुआ था जिससे कि हमारी भविश से घराब हो जाए लेकिन आज हमारा भविश पूरी तरह से डैमेज होने पर आ गई है पूरी तरह से डिश्टुआ होने पा गई है सरकार सिर्फ अपने फैदा चाह रही है आपकी फैदा बिल्कुल नहीं चाह रही है आए नहीं चाह रही है कि आपके क्या होगा लाइफ में आपका भविश से क्या होगा ये सरकार नहीं जा नहीं है सिर्फ सरकार जो है उपर उपर को देख रही है आपके ग्रा से प्रोफिट होगा सिर्फ ओ देख रहे हैं आप लोग इस वीडियो को वहां पहुंशाईएगा जहां कि सरकार स्वम इसे देखे मैं सरकार को स्वम अपना चारा दिखाना चाहता हूं मुझे किसी से डर नहीं मुझे सरकार गिरफतार कर ले इसकी भी कोई डर नहीं क्योंकि एस सोचते हैं इस चलो है हम मिनाध करके जौब ले लेंगे आर्मी में हम में महत करके चले जाएंगे लेकि सरकार उसको भी बरबाद कर दिया नहीं फरक्त पढ़ता है कोई जो जैसे चलेगा वह इसे चलते रहेगा सरकार सो रहे कि हम गौवर्मेंट भी बनाय रखें और इसको बच्चों का भविस भी खराप कर दें ऐसा सरकार ने तुल गया है लेकर के लेकर सरकार जो कर रही है न बाबू जो भाई मेरे सरकार कर रही है न वो बिलुकुल गलत है मैं आपको आज प्रूफ के साथ बताऊँगा आज मैं आपको एक हकीकत बात बताऊँगा कि हमारे भविस में क्या होने वाला तरकार ने अपनी बाते तो रख दी लेकिए सरकार ये नहीं जान पाई सरकार यह नहीं जान पाई कि आखिर में उनके साथ अगले क्या होने वाला है, यह सरकार नहीं समझ पाई, अगर जानती भी होगी तो वो चुप चाप उसको लेकर के बंद की हुई है, बिना किसी सुचना, बिना किसी कुछ करवाई किये हुए, डारेट उसे का देना कि मैं त इतना वायरल किजिए कि सरकार स्वयम देखे, हमारे परधान मंदरी इसे स्वयम देखे, मैं परधान मंदरी को अपना चैरा दिखाना चाहता हूँ, कि आप देखिए क्या होने वाला है, आगे भविश में अगर नहीं सोच पाए हैं, तो देख लिजे कि अगले 4 साल के बा आपको लेकिन जो धूर फाग कर रहे हैं उनके क्या होने वाला है आखिर वो अपना परिवार कैसे चलाएंगे आपके दी हुई जो पैसा आप चार साल बात बोल रहे हैं देने के रिए क्या उससे उनका खर्चा चल जाएगा मैं आपको पूरा बात बताने जा रहा हूँ एक एक करके समझते जाएगा बाकी आप डिसाइड किया क्या मैं गलत बोल रहा हूँ अगर मैं गलत बोला हूँ तो मुझे यहीं पर ब्लोक कर दीजिएगा मत सेर कीजिएगा मत फैलाईएगा लेकिन अगर बाबु अगर भाई म मत देना इसे रुकने मत देना इसे जितना हो सके उतना आप इसे फ़ला देना मैं चाहता हूं कि इसे सरकार तक पहुंच जाए मैं सरकार से मिलना चाहता हूं ऐसे तो हम लोग की सरकार से भेट नहीं होगी लेकिन आप चाओगे तो मैं आपके तरफ से सरकार से खुद बात कर लूँगा भला है उसके लिए मुझे सरकार जीवन भर के लिए कहला क्यों ना फासी कहीं चढ़ा दे मुझे डर नहीं क्योंकि एक मरेगा न एक अमित मरेगा तो हजार अमित तयार हो जाएंगे यह बात को याद रख लेना एक अमित मरेगा हजार अमित तयार हो जाएंगे इसमें कोई सक नहीं और मुझे इसके कोई परवान है कि मेरा क्या होने वाला है मैं जानता हूं कि यह जाएगा तो मुझे पुलिस जरूर आएगी लेकि इसक सचाई को लेकर के मैं आगे तक गया हूं और सचाई के साथ ही जीऊंगा और सचाई के साथ ही मरना भी पसंद करूंगा तो इस वीडियो को मैं एक एक बात आपको बताने जारा हूँ बैरतिकी से सुनते रहिएगा और इसके सुनने के बाद इस वीडियो को रुखने मत देना भाई बस आप से इतना ही रिक्वेस्ट है आप सभीज साथी सभीज दोस्ट से रुकने मत देना इस वीडियो को जितना हो सके मैं चाहता हूँ मुझे कोई चीज का टेंसन नहीं है मैं चाहता हूँ कि ये सरकार देखे इस चीज को मैं सरकार को दिखाना चाहता हूँ क्या हो सकता है आगे भविस में चार साल बाद इनकी बच्चों की लाइफ क्या होगी जो आपने भैकेंसी निकालने के नाम पर इतना बड़ा धांदली करने के लिए सोच लिया आपने सिफ डिफेंस आर्मी को भी यह फोस नेवी को भी बरबाद करने पतुल गए हैं जो हमारे देश की सिवा कर रहे हैं उनको भी आपने काला नहीं छोड़ा अब किस को छोड़ेंगे हम राजनात सिंग से कोशन पूछना चाहते हैं कि आप बताईए मुझे कि चार सल बाद इन बच्चों से क्या करवाएंगे मुझे उनसे प्रश्न एब है आप चार सल बाद क्या करवाएंगे इन बच्चों से मुझे इतना ही बता दीजी जो आपने एक कहा दिया है ना कि 25% बच्चों को पर्मानेंट हम रखेंगे उनका भी मैं पर्दाफास अभी करूँगा कि 25 साल के बाद वो कौन से बच्चे रहेंगे जो क्याला पर्मानेंट होंगे और 75% वो कौन से बच्चे होंगे जो बरबाद हो जाएंगे बाहर निकाल फिक दिये जाएंगे इसका भी मैं अभी बताऊंगा इसको भी राजनाच शिंग अगर देखेंगे तो मुझे कोई परवाण नहीं है मेरी पर्धान मंतरी देखेंगे उसे भी कोई परवाण नहीं है तो देखें और देख करके यह Decide करें क्या मैं गलत बोल रहा है क्या आज से हैं आज किसी वेकेंसी में धादली नहीं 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 होगा जब आप ने अपना नियम चेंज करकें धादली के रूप में ला दिया है तो होना तय है अगर आप जो है इस धादली के रूप में आ गए हैं तो यह होना तय है और हो कर रहेगा आप एक एक बाते जो पढ़ चुके हैं मैं तो जानता हूं सभी बचे पढ़ चुके होंगे लेकिन एक एक बाते को याद रखेगा मैं एक एक बाते लिख लिख कर आप कैसे होने वाला है कैसे धादली होगी कैसे होंगे कैसे 25 परशेंट वाले बच्चे सिप सेलेक्शन होगे और कौन कौन से होगे 25 परशेंट वालों में और चार साल बाद आप जो देने वाले हैं जो मंथली देंगे उससे उनका कितनी परवरिस होगी क्या तक काम करेंगे उसक तो भी आप अच्छे सध्यान सेने लिएगा फिर उसके बाद आप डिसाइड किजेगा कि से विडियो को क्या करना है क्या हमें मिलाना आए यहा हम आपके तरब से आपके फेवर में मैं बात करूंगा आप अगर डर रहे हैं कार से कि मुझे जेल घाना पड़ी है मैं नहीं डर रहा हूं मैं जाओंगा आप लोग के वजह से जेल में लेकिन मुझे कोई फरक ने क्यों कि मैं मर जाओंगाना मैं पहले ही बोल कि एक अमीत मरेगा लाखों अमीत त्यार हो जाएगी पुझे कोई सक नहीं एक मरेगा लाखों तरब वागुले कि इसे रुखने मत देना अगर मुझे कुछ चाहूं क्या क्या मैं करूंगा इसको बात ध्यान से सुनिएगा सरकार ने कहा है कि मैं जो है चार साल के लिए रखूंगा सरकार ने बोला है कि मैं जो है चार साल के लिए रखूंगा four years के लिए 4 years के लिए मैं रखूंगा 4 साल के लिए आप रखने के लिए तो बोल दिये 4 साल तो आप रखने के लिए बोल दिये लेकिन एप बताईए कि 4 साल बाद बच्चे क्या करेंगे 4 साल बाद बाद क्या करेंगे मुझे इतना बताईए आप कि चार साल बाद क्या होगा इनका भविस दूसरी बात कि आपने एक कहती आये कि मैं 25% बच्चों को पर्मानेंट करूँगा 25% लोगों को मैं क्या करूँगा रेगुलर करूँगा 25% लोगों को मैं रेगुलर करूँगा यानि कि पर्मानेंट करूँगा मैं 25% लोगों क्या करूँगा पर्मानेंट करूँगा तो 75% कहां जाएंगे मुझे राजनात सिंग ये बता दिजिए सिर्फ सरकार मुझे ये बता दे कि 75% बच्चे कहां जाएंगे जो आपने ले रखा है 75% वाले कहां जाएंगे मुझे भी बताईए आप 75% कहां जाएंगे चौथा बात आपसे ये भी है क्या आप नहीं जानते हैं कि 25% वाले में कौन-कौन हो सकते हैं क्या आप नहीं जानते हैं क्या आप नहीं जानते हैं कि इसमें 25% वाले में कौन-कौन होंगे किस तरह से उनको रेगूलर रखा जाएगा इसकी भी बाते मैं करूँगा आपके साथ में इसकी भी बाते मैं करूँगा आपके साथ में बस आप लोग बात को मेरे सुनते रहें मेरे क्या-क्या प्रश्न है मेरे क्या-क्या प्रश्न है मुझे इस बात को ध्यान से सुनिएगा फिर मैंने कहा कि वा उस सरकार ने कर रहे कि मैं पहला जो यर्स होगा पहला जो यर्स होगा मैं उनको 30,000 रुपिया दूँगा क्या बोला है सरकार ने मैं उनको 30,000 रुपिया दूँगा जिसमें आपके पास जो मिलेगा जो आपको मिलेगा ओ 21,000 रुपिया मिलेगा 70 cat rupiya milے گا और जो अग्याला होगा 9000 rupiya government रख लेगी 9000 rupiya government रख लेगी जब दूसरे साल में आप जाएंगे दूसरे years में जाएंगे दूसरे years में जाएंगे सरकार आपका तनखा 33000 rupiya कर देगी और आपके हात में जो जाएगा वो 23100 एक सो जाएगा 23,100 जाएगा बताओ 23,100 जाएगा और सरक्यार कितना रख लेगी तो 9,900 रख लेगी नो हजार नौ सब रख लेगी बताओ फिर पेमेंट की बाते हो रही है तिसरे साल में अगर आपकी बाते होगी तो तीसरे साल में हो जाएगा 36,500 आपका जो पेमेंड बढ़के हो जाएगा 36,500 आपके जो पास जाएगा वो 25,000 मैं सब कुछ रख लिया हूँ 25,580 जो सरकार के पास हो जाएगा वो जाएगा 10,950 रुपिया पर मंत की बाते हो रही है मैं बार बार बोल रहा हू पर मंत की बाते हो रही है याद रखिएगा इसे रुकने मत दीजिएगा 44,000 यर्स में जो आपका लास्ट यर होगा उसमें सरकार आपका वेतन 40,000 पर कर देगी जिसमें 28,000 रुपिया सरकार आपको देगी hand to hand उसके बाद क्या होगा भाई तो 12,000 रुपिया सरकार अपने बतार भाई कि आप अगर पहले साल में आपका होता है 21,000 रुपिया सरकार आपको देती है 9,000 रुपिया रख लेती है बताओ मैं तो जानता हूं इतना भाई कि कोई भी बच्चा कोई भी बच्चा रीच परिवार से तो आर्मी जीडि में जाएगा नहीं कोई भी बच्च का रीच परिवार से अर्मी विजेटी में तो नहीं जाएगा बाई गरीब के लड़के जाते हैं किसांण चाप कि लड़के जाते हैं रूड पर काला जो ठीरि लगा कर बेचने उनके बच्चे जाते हैं बताओ बाबू ओ अगर साल भर तो कई साल तो ओ क्या करेंगे कि अपना जो है उनको बिताने में समय लग जाएगा कई साल एक मिनट कई साल जो है उनको अपना दैनिक इस्तिती सुधारने में लग जाएगा बताओ हुआ है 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 अगर भाई है अगर बताओ रहा है है क्या मैं गलत बोल रहा हूं कई साल जो है उनको अपन की डैनिक की स्तिती सुधारने में लग जाती है है अगर आप उसको अगर आप उसको अगर एक करके छोड़ते हैं कि भाई मैं तुम्हें 21,000 पर महिना के देता हूं तो बताओ उसके 21,000 में क्या होगा मैं आप लोगों से आज हर एक कोशन का प्रश्न पुछना चाहता हूं और मैं च साइड खुद ही करें कि मैं क्या का रहा हूं मैं क्या मैं गलत बोल रहा हूं मैं पहले बोल दिया हूं कि अगर गलत बोलूंगा आप इससे कभी मस 치र कीजिएगा लेकिन सच होगी तो आप बताइए, एक開始 हजार रुपǎ अगर हमें दी जा रही है to 21,000 में हमारा क्या हो सकता है 1 voiture हजार सरकार मुझे एक साल में दे रही है उससे तो मेरा दैनिय इस्तती सुधारने में एक साल क्या दो-तीन साल लग जाएंगे मैं पढ़ाई करता हूँ, मैं लिखाई करता हूँ, मैं दोर दुप करता हूँ इसलिए क्यों मेरी लाइफ सेट हो, मैं लाइफ को सेट करने के लिए पढ़ाई करता हूँ कि आपको चार साल के काला सर्विस दे करके फिर मुझे आप निकाल फेके और मेरा लाइब बरबाद हो जाए चार साल बाद क्या मैं पढ़ाई करूंगा क्या मैं चार साल बाद फिर से पढ़ाई कर पाऊंगा जिसकी कंटिन्यू चार साल तक पढ़ाई छूट जाएगी क्या वह चार साल बाद पड़ाई करेंगा मुझे जबाब दो रहे भाई सभी लोग मुझे जबाब दो यह जबाब का मुझे कोशन चाहिए राजनात स়ूह से कि हमारे परधान मन्ति से भी कोशन चाहिए कि क्या 4 साल में सिवाद देने के बाद सरकार की कैस muk बात मेरा पढ़ाई हो पाएगा मैं चार सर बात पढ़ाई करूगा हुआ दूसरे साल करें कि तेज़सरो उरॉप्या मैं दूगा अब बताओ कि तेज़सरो रॉप्या देंगे तीसरे साल यह 25580 यह देंगे और काला चौधे यह में मुझे एसीजर शरी अठाईज रसांगे कि उनका नाम है कि मैं आपको जो है टोटल लास्ट में मैं मैं जो है ओपको दूंगा 11 लाक 11 fiance sanctuary रप्या गाणा लाक एक्षट्र हजार रप्या इसमियाम से ren Standard दूंगा तॉंसको ग्यारा लाख एक हत्ता जर्पिया अगर मुझे आप दे रहे हैं ग्यारा लाख एक हत्तर जर्पिया आप मुझे दे रहे हैं तो क्या इससे मेरा क्या हो जाएगा बताओ मैं पूछना चाहता हूँ कि इससे मेरा क्या हो जाएगा मैं इससे क्या करूँगा बड़ा बिजनेसमेन बन जाओँगा क्या मैं इससे बड़ा बिजनेसमेन बन जाओँगा मुझे इतना बता दो सिर्फ बताओ मैं क्या करूंगा, एक अच्छे से दुकान भी किराना का खोलूँगा, तो 11 लख में आज के जमाना में नहीं खुल पाता है, बताओ, एक दुकान भी अच्छे से किराना का नहीं खुल पाएगा, क्या मैं, अगर माल लिजिए, इनका का नाम है कि मैं साड़े सतरह से एक कई साल के उमर के बच्चों को मैं भरतू लूँगा, अगर जो बच्चा 18 साल में भरती हो गया, तो 4 सार आएगा, 22 में उसको रिटायर्मेंट दे देंगे, 22 में अगर उसे रिटायर्मेंट दे देते हैं, तो 22 के बाद क्या किराना का दुकान चलाएगा, बताओ, जो अगर एक कैसे साल भरती लेता है, तो 25 साल में रिटायर होगा, 25 साल में रिटायर्मेंट पच्ची साल के बाद ना तो पढ़ाई कर पाएगा, और ना कुछ कर पाएगा, तक क्या 25 साल के बाद हो किराना का दुकान या फिर सबजी बेचेगा, ठेले पर ले करके, बताओ, या ओ ठेले पर ले करके सबजी बेचेगा, फिर पहले आर्मी का जोब किया चार साल, उसके बाद क्या करेगा, ठेले पर ले करके सबजी बेचेगा, ओ, मैं आप से कोश्चन पुछना चाहता हूँ, राजनात सिंग आपने इस नियम को तो लगा दिया, मैं परधान मंत्री से कोश्चन पुछना चाहता हूँ, कि आपने इसका जबाब नहीं दिया, क्या यह करेगा बच्चा, आप सिर्फ कर रहे हैं, कि मुझे युवा चाहिए, युवा ले रहे हैं, ओ ठीक है, लेकिन युवा के साथ, युवा का तुम काला, ओ भी तो कर रहे हैं उसको, आप न प्राइम मनिश्टर और हमारे डिफेंज मनिश्टर से, बताओ, क्या होगा इनकी भविसे के साथ, मैं आप से कोश्चन पुछ रहा हूँ, आप से कोश्चन मिझे चाहिए, इंसर चाहिए, और आप देंगे भी, क्योंकि आप दूर नहीं भाग सकते हैं, उसके बाद जो है अगर आप लोग मुझे बताईए, कि अगर वो चार साल बाद मुझे निकाल देते हैं, अगर मैं उनके चार साल बाद निकालने के बाद, मैं कहा जाओंगा, मेरा क्या होगा भविसे? इसका जवाब कौन देगा? इसका जवाब मुझे कौन देगा? मुझे ये भी चाहिए, कि चार साल बाद जो है, इसका जवाब मुझे कौन देगा? उनकी लाइफ कहां जाएगी? क्या सिवा आप कर रहे हैं देश की? मैं उनसे पुशन पुशन पुशा रहा है, सिवा आप देश की कर रहे हैं, बॉडर पर आप जा रहे हैं करने के लिए, जिसकी बेटा सहीद हो जाता है, ओ कहां जाएगा? अभी आपने ABT साइट करके नहीं बता है, कि अगर आप ने काला चार साल के लिए जिन बच्चों को रखा है, जिनकी वेकेंसी में रिकाला 46 जर जो वेकेंसी निकाल के कर रहे हैं, उनमें जो है, आपने AB नहीं बता है क्या उनको जो है, मेडिकल सुबदा मिलेगी या नही मतब आपके वो सिवा करें, आपके देश की सिवा करें, देश की सिवा ओ करें और उनके बच्चों का कोई भविस नहीं, उनके परिवार का कोई भविस नहीं, आप लोगों की तो बहु सारी तनखाय मिल जाती है, आपको तो बहु सारी तनखाय मिल जाती है, आप लोग तो लेकिन उनकी क्या होगी जो देश की सेवा करने के लिए मर मीटने के लिए त्यार हो जाते हैं बदाव मुझे उनकी क्या होगी जो देश के बॉर्डर पर यानि की पहले तबाव एसे जीडी के लिए साल वर कम से कम जो रुनिंग करता है जिसकी रुनिंग बहुत फिट हो जा चार साल का मात्र जॉब दिया उसके बाद उसका क्या होगा अब सुनों आप लोग जो कह रहे थे कि सर्फ परसेंट वाले क्या होगे मैंने कहा कि मैं यह नहीं चाहिए था 10,000 भी वैकेंसी देते लेकि 10,000 को पर्मानेंट रखते मैं कहा रहा हूँ कि मुझे 46,000 न दे करके मुझे 10,000 देते और 10,000 को रेगूलर करते 10,000 को जो है आप रेगूलर करते रेगूलर करते बताओ मैं कहा रहा हूँ कि मुझे 10,000 बच्चों को रेगूलर यानि नियमित रूप से रखते कम से कम 10,000 तो लोगों का वैकेंसी में जीवन सफल हो जाता 10,000 लोगों को तो नियम रूप से जीवन सफल हो जाता अब सुनो जो 25% वालों की बात ओरे जो 25% लेकर खूस हैं उनके क्या होने वाली है दसा ये भी सीख लो 25% जो लेकर खूस हैं कि 25% तो मेरा सर कोई दिकत नहीं है भाई आप नहीं जानते हो क्या किस बहाली में धादली नहीं हुआ है किस एक्जाम में धादली नहीं हुआ है किस एक्जाम ने बाबु इसमें भी आगे 4 साल बाद देख लेना क्या होगा इसमें भी बड़े बड़े अप्सरों का हाथ होगा बड़े बड़े रोगों का हाथ होगा वो कहेंगे बाबु मुझे 5 लाख रुपया दे दे मुझे 6 लाख रुपया दे दे मैं तुम्हें regular करा दूँगा एक question उठेगा बाद याद रख लेना तु लोग आज मैं बोल रहा हूं इस question को दिमाग उठा लेना उच समय भी 25% की लडाई उर लगेगी कि मुझे 5 लाख रुपया दे दे तुझे मेरी नियमित करवा दूँगा तुम्हें 6 लाख रुपया दे दे मैं तुम्हें नियमित करवा दूँगा बता यह धादली नहीं यह तो क्या है एक करपसन नहीं होगा तो क्या होगा डिफेंस में करपसन होगा यह डिफेंस में करपस तो नहीं स्टार्ट हो जाएगा, क्या उसमें घूस वाली कामें नहीं हो जाएगी, उस समय भी लगेगा बाबू, कि मुझे 5 लाख रुप्या दिवा दे, 6 लाख रुप्या दे, मैं तुम्हें क्या करूँगा, मैं तुम्हें नियमित करवा दूगा, 6 लाख रुप्या दे मैं तुम्हें क्या करूँगा नियमीत करवा दूगा अनि कि रेगुलर कर दूगा पर्मानेंट तुम हो जाओगे रेगुलर हो जाओगे कि ये सवाल उठेगी बावु इसलिए मैं कहाँ भाई आज ही इसको भी उठाओ सवाल को चार साल बाद यहीं होने वाला है कि उसमें भी तुम्हें कहा जाएगा कि चार साल बाद जो कह रहे हैंना कि कि चार साल बात पचीस परसंट नहीं रहुँगा। 25 परसंट वाले में ए लडाई होगी। कि यह कहाँ जाएगा कि तुम मुझे पचार लाख रुप्या दे दे, पांच लाख रुप्या दे थे, छालाख रुप्या। यहां तक कि 10 लाग की बाते होने लेगी, कि 10 लाग रुपया दे दो, मैं तुम्हें क्या करूँगा, रेगुलर करवा दूँगा, ए अपसरों की कलन रेंडिती हो जाएगी, यहां पक्कर अप्शन बढ़ जाएगा, सरकार इसको नहीं ध्यान रखिए, कि क्या होने वाला है, चार सल बाद, इन नियम 4 सल बाद आजएगा, इस बात को याद रख लेना, चार सल बाद ए चीज़ां आजएगी, घूस लेने वाली बात, यहांन पक्क घूस लगेगा बाबु, याद रखना अब तुम्हें घूस मांगा जाएगा, तुम्हें जॉब में भी घूस मांगा जाएगा, तुम्हें रेगुलर होने के लिए घूस मांगा जाएगा, यह 5-6 लग तुम्हारी घूस हो जाएगी, सरकार अच्छी तरह से बात को जानती है फिर भी उस बात को नहीं मान रही है यह आराम से सोची होगी इस बात को इसलिए मैं कहा रहा हूँ बाबू कि जो आप लोगों ने स्टार्ट किया है उसे रुखने मत देना मर जाते हैं लोग काला नौकरी लेने के लिए धूर खाते हैं रात का रात और दीन का दीन यह नहीं देखते हैं कि मेरी जिन्दगी क्या हो रही है अपनी जवानी को काला रोडों पर दोड़ा करके खतम कर देते हैं फिर भी सरकार ने उनको नहीं बक्षा देश के जो सिवा क करने वाले बॉडर पसिवा करने वाले रात के रात दीन के दीन जो बॉडर पसिवा करते हैं उनको भी सरकार नहीं छोड़ा उनको भी साब का दिया कि जो है आपको मैं इस तरह से बरबाद करूँगा अरे डारेक्ट तुम उसे नहीं बोल सकते हो लेकिन इस तरह से तुमने तो रेगुलर्टी मैं जान जाओ कि आप नियम सही बनायो मुझे इसकी रेगुलर्टी में मुझे चाहिए आप इसका नियम बना दो मैं जान जाओ कि आप ने क्या कि इसका खुला सा करो सब के सामने कि मैं 50% वाले बच्चे क्या करेंगी क्या आपका 11 लाख रुपया देने स उनके life set हो जाएगी 25 साल बाद जा क्या उनकी उमर खतम हो गई है क्या वो देश की सेवा नहीं कर सकते हैं क्या आपकी भी होती है आप काला बुढ़े हो जाते हो ओल्ड हो जाते हो क्या आपको ने अरे चार साल बाद उनसे निकाल रहे हो वह तो और भी एक आला क्या हो गया एक्स्प्रियेंस हो गया उनके पास में देश की सिवा करने की जागरुकता उनके पास में हो गई देस के सिवा करने का उनके भावनाय जुड़ गया और जैसे उनका मन उत्साइध युड़ा करने के लिए जैसे वो तन मन धन लगाए देश के सिवा करने तब तक से आप उन्हें निकाल दिये, ऐसे कैसे हो सकता है, ऐसे कहीं सुने हो आप लोगों ने, कि होता है ऐसा कहीं, इस वीडियो को मैं चाहता हूँ, कि जो अभी 25% वाले खूस हो जा रहे हैं, कि मैं 25% में हो जाऊंगा, बाबू इस चीज को भूल जाना, 25% वाले में भी को हैं डुकेंगे, जो घूस देंगे बड़े-बड़े अफशरों को, जो बड़े-बड़े अफशरों का चमचा बन करके रहेंगे, बड़े-बड़े अफशरों की बातें मान कर रहेंगे, उनको यह कहेंगे, कि वह तुम मुझे इतना लाग रुप्या दे दे, मैं तुम सामसा रखूंगा क्या और एक्जाम में टेस्ट नहीं होते हैं और जो आप वेकेंसी रिकालते हैं टेस्ट नहीं होता है उसमें क्या उसमें मेटिकल फिजिकल नहीं होता है हर एक चीज होता है फिर भी उनके साथ धादली होती है उनके साथ घूस की बाते होती है तो यह तो चार साल बाद निकल के उनका लाइट बरबाद होने वाला है ते इसमें तो सब सोचेंगे ना कि मैं 25 परशेंट उसलाव ना कि कम से कम मैं regular तो हो जाओं इसमें सब चाहेंगे न क्योंकि 25 साल बाद जो इकजाम करके वो धादली के लिए और घूस देने का प्रयास करते हैं कि मेरा इसमें जॉब हो जाए क्योंकि वो पढ़ाई कर रहे हैं फिर भी वो देते हैं लेकिन यह तो चार साल बाद छोड़ चुके हैं ना भाई तो क्यों ना इसी तरह से उख करेंगे उनकी मजबूरी हो जाएगी ना पैसा दे करके उस जो में रहने के लिए अब उस समय मत उस बैक्ति को काला गिरबतार करना कि तुमने इस पैसा दे करके किस नोकरी में रा क्योंकि एक बक्चे नहीं देगा लेकिन और बच्चे देदे उनकी लाइब बरबाद कर रहे हो तो उनके पकड़ने का अधिकार आपके पास नहीं है हमारे सम्मिधान के अनुशारे बात को मैं प्रूब करूँगा जिस तरह से आपने हर एक चीज को तोड़ते हुए आ रहा है उसी तरह से मैं कदर आओ कि ये भी आप बरबाद कर रहे हो ये भी बरबाद करो मैं किसी के खिलाप नहीं बोलता मैं किसी के पक्ष में नहीं हूँ मैं किसी बिपक्ष पार्टी से बाते नहीं करता हूँ मेरे लिए कोई पार्टी माटी नहीं होती है मैं एक सिक्षक और एक स्टुडेंट्स के हैसियत से बात कर रहा हूँ मैं किसी पार्टी या संगेठन से नहीं होता हूँ मुझे तुरंट क्या का दिया जाएगा कि यह opposition party वाला था तब इतना इतना विरोध किया लेकिन नहीं मैं किसी opposition party से नहीं हूँ मुझे किसी से लेना देना नहीं है मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि जो सचाई है सचाई रखो आपकी सरकार होगी तो मैं आपको भी ऐसे ही कहूँगा दूसरे की सरकार आएगी तो दूसरे को भी मैं ऐसे ही कहूँगा क्योंकि यह सचाई है मैं सचाई है से कभी पीछे नहीं हटता तो यह बात को याद रख लिजी परधान मंत्री जी राजनात सिंग जी आप लोगों ने जो किया इस पर एक बार बिचार जरूर करें कि 4 साल बाद उन बच्चों का क्या भविस्य होगा जिनको आप निकाल देंगे जौब से जिनको आप घर भेज़ देंगे उनका क्या होगा आप से हाथ जोड़कर इसी का निवेदन है कि आप इनके बारे में कुछ सोचें आप इनसे सोचें कि इनको क्या करवाएंगे आप चार साल बाद अगर आप कम ही वैकेंसे निकालते बच्चे कम ही होगे लेकिर रेगुलर तो होते न मुझे इतना चाहिए आपसे आप तो अपना नाम रख देंगे आप चार साल पान साल बाद जो आपकी बोटिंग होगी चुनाओ होगा उसमें आपने दिखा देगा मैं आर्मी में इतने लोगों को बहाली कराया लेकिन कितने लोगों को बरबाद किया यह आप नहीं दिखाओगे आपने हर साल का आकरा बना करके लाश्ट में चुनाओ से में ए दिखाएंगे कि मेरी सरकार ने इतने लोगों को आर्मी में बहाली जौब दी लेकिन उन ब्यक्ति को नहीं दिखाओगे जो ब्यक्ति चार साल बाद रोड पर घुम रहे होंगे लाखों लोग रोड पर घुम रहे होंगे उनको आप नहीं दिखाओगे इस तरह से आपकी कूर्सी जा सकती है याद रख लीजिएगा आप जिनके बल पर लडाई लड़ते हो न देश बिदस में जा करके कि हमारे भारत में यूध जनरेशन है जो किसी देश में नहीं है वो हमारे देश में था है लेकिन आप उसे भी बरबाद करने पर लग गये हो हमारा देश यह जैसा देश था जो यूदों से भरा हुआ है अगर एक बार अगर तयार हो जाना तो किसी देश को उसकी आउकाद दिखा दे लेकिन आप उसे भी तोड़ रहे हो उसे भी बरबाद कर रहे हो शिर्फ आप देश बिदेश में जा करके एक कहते हो कि जो है मेरी यूद जेनरेशन है जो किसी देश में नहीं वो मेरे देश में पाया जाता है लेकिन आप कह करके ओ तो आपने निकल गया लेकिन उन्हें भी बरबाद करने पर लग गया जो आपके लिए मर मिटते थे जो देश के लिए मर मिटते हैं उनको भी आपने नहीं छोड़ा तो मैं एही बात आप से कहाना चाहता हूँ कि आप जो है 75% जो लोगों को छोड़ रहे हैं जो 75% लोगों को बरवाद कर रहे हैं उनके बारे में आप जरूर सोचिए उनका भविश से क्या होगा उनका भविश से कहां जा रहा है उनका भविष्य के बारे में आप क्या सोचे हैं मैं इतना आप से जरूर पूछूँगा इतना सवाल मेरा जो है हमारे डिफेंस मिनिश्टर राजनाथ सिंग से भी है और हमारे परधान मंत्री से भी है मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो को आप सभी साती भाई बैन जितने भी लोग देख रहे हैं जितने लोग भी देखेंगे बाद में वो इतनी स्वेर किजे कि मैं खुद जाओं उनके पास आप लोग नहीं जा सकते हैं मुझे बुलाए जब मैं जाओंगा मेरा कोशन का जबा आप जयरें में पहुंचने के लिए ते यहां कि मुझे किसी बात की डरण है क्म इस बात को याद रखे गा इस वीडियो को जहां हो सके वहां तक goarl किजिएगा जितना हो सके उतना पहुंचाईएगगा मैं आप लोग से बस इतना यजा निभदन चाहता हूँ ताकि आप लोग से मैं ही जुड़ा हूँ, आप हैं, हम हैं, हम दोनों मिल करके इसका समधान डुणेगे, तभी जाकर करके मिलेगा, मैं अकेले कुछ नहीं कर पाऊँगा जब तक आप मेरा साथ नहीं देंगे मैं अकेले जो है कुछ भी नहीं कर पाऊंगा ए बात को याद रख लिजेग मेरे साथ आप लोग भी रहोंगे तभी मैं कुछ कर पाऊंगा मैं भी सरकार से में सवाल कर पाऊंगा मैं सरकार से तभी बाते कर पाऊंगा जब आप मेरे साथ खड़े रहोगे तो चले ठीक है मैं एग जीचे बताया आप लोग को मैंने एग भी बताना था कि 25% वाले में कैसे कैसे धातली 4 सल बाद होगा कैसे लडाईया होगी यह भी मैंने आपको बताया कितने बच्चे बरवाद होंगे यह भी मैंने बताया सरकार की क्या रणनीती है यह भी मैंने आपको बताया मैंने हर एक चीज आपको बताया हर एक चीज आपको किलियर किया मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को इतना सियर कीजिए इतना काला इतना फैला दीजिए ताकि ये वीडियो कभी रुके नहीं मुझे जल्द से जल्द इह मुका मिले कि मैं उन लोग के सामने जाओं और साम चार साल बादे भी मैं पूछ सकूं कि क्या आप नहीं जानते हो कि जो कितने धादली हो रही है क्या आप नहीं जानते हो कि कितनी धादली किस किस इकजाम में हो रहा है क्या आप से छुटा हुआ है क्या पचीस साल बाद ए चीज नहीं होगी चार साल बाद ए चीज नहीं तो चलिए ठीक है, मैं मैस मिलता हूँ यहीं तक, आप लोग इस वीडियो को जरूर सेयर किजिएगा, अगर मैं लगा रहा हूँ कि मैं सचायां यहां पर खोल का रखा हूँ सरकार की, मुझे आप लोग को लगा हूँ कि मैं आपको बाते को रख रहा हूँ, मैं आप लोग को लगा उगा कि मैं सही बोल रहा हूं तो इस वीडियो को आप जितना से जितना सियर करिएगा जितना से जितना वायरल किजेगा मैं यहीं चाहता हूं कि मुझे इतना ही चाहिए जो भी मूले yang regular मेरे लाइफ बरबात ना हो क्योंकि चार साल बाद कोई पढ़ाई नहीं कर सकता है चार साल बाद जिसकी रेगुलर पढ़ाई चार साल छुट जाती है और पढ़ाई नहीं कर पाएगा इस बात को भूल जाएगा कि आप पढ़ाई कर सकते हैं चार साल बाद आप पढ़ाई नहीं कर सकते हैं अगर पढ़ाई करते हो तो नहीं कुछ हो सकता है बात याद रखेंगे तो चलिए मिलते हैं अगले कोई वीडियो में आपकी लेकिन इस बात को जितना हो सके शेर जरूर कीजिएगा इस सचाईयों को कभी रुकने मत दीजिएगा बस आपसे इतना ही रिखेंश्ट है चलिए मिलते हैं अगले वीडियो तब तक लिए ध्यान रखेंगा जय है